कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व वित्त मंत्री पी Chidambaram और उनके परिवार ने गैरकानूनी तरीके से अकूत दौलत कमाई है। दुनिया भर में Chidambaram परिवार की हजारों करोड़ नहीं बल्कि लाखों करोड़ रुपए की संपत्ति फैली हुई है। जी हाँ, पहले इस तरह के सिर्फ आरोप लगते थे, लेकिन अब पी Chidambaram के बेटे कार्ति Chidambaram ने खुद यह बात कबूल की है। कार्ति Chidambaram ने एक व्हाट्सएप चैट के दौरान यह खुलासा किया है कि उसकी 6 लाख करोड़ रुपए से भी अधिक की संपत्ति पूरी दुनिया में फैली हुई है। इतना ही नहीं, उसने यह भी बताया है कि इस संपत्ति की वजह से दुनिया के ज्यादातर देशों में वीजा की जरूरत तक नहीं होती। वह अपनी इच्छा के मुताबिक जब चाहे तब दुनिया के किसी भी देश में जा सकता है और वहां रह भी सकता है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। चलिए शुरू करते हैं। कार्ति Chidambaram ने जो दावा किया है कि उसके मुताबिक एशिया के सबसे बड़े अमीर मुकेश अंबानी से भी अधिक संपत्ति Chidambaram परिवार के पास है। जाहिर है कि इनकम टैक्स की घोषणा में इस अकूत दौलत का खुलासा Chidambaram एंड फैमिली ने नहीं किया है, इसलिए आरोप लगाए जा रहे हैं कि यह सारा कालाधन है जो दशकों से लूट कर Chidambaram एंड फैमिली ने जमा किया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस व्हाट्सएप चैट में कार्ति Chidambaram लिखता है कि मुझे पासपोर्ट की जरूरत ही नहीं है क्योंकि मेरे पास 6 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति है जो मुझे ग्लोबल एचएनआई की श्रेणी प्रदान करता है। मैं अपनी इच्छा के अनुरूप दुनिया के अधिकांश देशों में जा सकता हूं और वहां रह भी सकता हूं। कार्ति Chidambaram के खुलासे पर डब्ल्यू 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 गुरुज कॉम ने विश्लेषण किया है और पी Chidambaram द्वारा जुटाई गई संपत्ति का आकलन किया है। पी गुरु के मुताबिक पी Chidambaram ने स्टॉक मार्केट घोटाला, बेनामी संपत्ति, विदेशी खाते और लोन मंजूरी के बदले कमीशन से यह अकूत दौलत एकत्र की है। आरोप है कि इन्हीं चार स्रोतों से Chidambaram ने इतनी अकूत संपत्ति बनाई है। पी गुरु ने कहा है कि जिस प्रकार देश के बड़े से बड़े घोटाले में पी Chidambaram और उनका परिवार शामिल है और जितनी घोटाले की राशि सामने आई है, अगर उसे जोड़ दिया जाए तो निश्चित रूप से कार्ति Chidambaram का दावा सही बैठता है। पूर्व वित्त मंत्री पी Chidambaram, उनका बेटा कार्ति Chidambaram और परिवार के दूसरे सदस्य पिछले चार वर्षों से सरकार के रडार पर हैं।
पी Chidambaram में यूपीए सरकार के दौरान मंत्री रहते हुए देश के दोनों हाथों से लूटा था। एक एक कर Chidambaram परिवार की लूट की परतें खुल रही हैं। डालते हैं एक नजर। कहा जाता है कि लोकतंत्र लोकलाज से चलता है, लेकिन केंद्र में यूपीए सरकार के दौरान भ्रष्ट कार्य संस्कृति ने अपनी जड़ें जमा ली थी। लोकलाज को ताक पर रखकर लूट तंत्र का बोलबाला हो गया था। कोयला घोटाला, टू जी घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला जैसे महाघोटालों की लंबी फहरिस्त है। दरअसल सत्ता के दंभ में कांग्रेसियों ने सिर्फ यही सीखा कि अमीर पूंजीपतियों के साथ मिलकर देश के संसाधनों को कैसे लूटा जाए। यूपीए सरकार में वित्त मंत्री रहते हुए पी Chidambaram ने फर्जीवाड़ों और घोटालों के जो खेल किए हैं, उसके लगातार खुलासे हो रहे हैं। ग्यारह मई को आयकर विभाग ने पी Chidambaram के परिवार के तीन सदस्यों के खिलाफ काला धन कानून के तहत चार चार्जशीट दायर की है। ये चार्जशीट Chidambaram की पत्नी नलिनी, बेटे कार्ति और बहू श्रीनिधि के खिलाफ है। दरअसल पूर्व वित्त मंत्री अनेकों घोटालों के सूत्रधार रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जानकारी होने के बावजूद ऐसे कई काम किए जो देश के खजाने को नुकसान पहुंचाने वाले थे। आयकर विभाग की चार्जशीट के अनुसार पी Chidambaram एंड फैमिली ने अपने निवेश की जानकारी टैक्स अधिकारियों को नहीं दी थी। Chidambaram के बेटे कार्ति के सह स्वामित्व वाली कंपनी चेस ग्लोबल एडवाइजरी ने भी इस बारे में नहीं बताया, जो नियमों का उल्लंघन है। गौरतलब है कि Chidambaram के परिवार के इन सदस्यों की यूनाइटेड किंगडम के कैम्ब्रिज में पाँच दशमलव तीन सात करोड़ की संपत्ति है। ब्रिटेन में ही अस्सी लाख की एक और संपत्ति है, वहीं अमेरिका में तीन अट्ठाईस करोड़ रुपए की अचल संपत्ति भी है। आयकर विभाग के अनुसार Chidambaram और उनके परिवार ने चौदह देशों में तीन अरब डॉलर यानी लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की संपत्ति गैरकानूनी तरीके से कमाई है। इसके अलावा विदेशी बैंकों में कुल इक्कीस अकाउंट का भी अब तक पता चल चुका है। गौरतलब है कि Chidambaram एंड फैमिली की लूट का पता तब चला था जब दिसंबर दो हज़ार पंद्रह में एयरसेल मैक्सिस घोटाले में छापेमारी हुई थी। तब उनकी बेनामी संपत्तियों से जुड़े कई दस्तावेज पकड़े गए थे। Chidambaram और उनके परिवार पर करीब नौ करोड़ रुपए की विदेशी संपत्ति का खुलासा न करने को लेकर यह चार्जशीट दाखिल की गई है। यह chargesheet imposition of tax act दो हज़ार पंद्रह के तहत चेन्नई की स्पेशल कोर्ट में फाइल की गई है। निर्मला सीतारमण ने Chidambaram के लूट तंत्र की तुलना Pakistan के पूर्व पीएम नवाज शरीफ के घोटालों से की है।
गौरतलब है कि नवाज शरीफ को विदेशी संपत्ति के मामले में Pakistan के प्रधानमंत्री पद से हाथ धोना पड़ा है। 2013 में लॉन्च की गई 80-20 गोल्ड आयात स्कीम को लेकर राजस्व खुफिया महानिदेशालय डीआरआई ने आपत्ति की थी, लेकिन पी Chidambaram ने उसे लागू कर दिया। गौरतलब है कि 80-20 स्कीम के तहत जिन सात कंपनियों को फायदा पहुंचाया गया, उनके भगोड़े घोटालेबाज नीरव modi और मेहुल चोकसी से संबंध है। दरअसल इस योजना का इस्तेमाल चोकसी सहित अन्य जूलर्स ने ब्लैक मनी की राउंड ट्रिपिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के लिए किया। राउंड ट्रिपिंग के तहत कालाधन देश के बाहर जाता है और व्हाइट बनकर वापस लौटता है। 2006 में मलेशियाई कंपनी मैक्सिस द्वारा एयरसेल में 100% हिस्सेदारी हासिल करने के मामले में रजामंदी देने को लेकर Chidambaram पर अनियमितताएं बरतने का आरोप है। नियमों के तहत वित्त मंत्री केवल 600 करोड़ रुपए तक विदेशी निवेश को मंजूरी दे सकते थे। इससे अधिक के क्लियरेंस के लिए आर्थिक मामलों का मंत्रिमंडलीय समिति की मंजूरी जरूरी है। लेकिन वित्त मंत्री रहते हुए पी Chidambaram ने एयरसेल में मैक्सिस ग्रुप को 3,500 करोड़ रुपए के विदेश निवेश को मंजूरी दे दी। पी Chidambaram यूपीए सरकार में मई 2004 से 2009 और अगस्त 2012 से मई 2014 के बीच दो बार वित्त मंत्री थे। ईडी ने पी Chidambaram के वित्त मंत्री रहते हुए दिए गए कुल 2721 एफआईपीबी क्लियरेंस की पड़ताल की थी। इनमें चौवन मामले संदेहास्पद पाए थे। ईडी ने इन सभी मामले की फाइल एफआईपीबी से तलब की और उनकी गहन पड़ताल की। कुल आठ ऐसे मामले मिले जिनमें सीधे तौर पर गड़बड़ी के सबूत मिले। गौरतलब है कि इन सभी मामलों में एफआईपीबी क्लियरेंस पाने वाली कंपनियों की ओर से कार्ति Chidambaram और उनकी सहयोगी की कंपनियों में निवेश किया गया था। अफसरशाही में पकड़ की बदौलत Chidambaram एंड फैमिली के विरुद्ध मामला लटकता रहा। BJP सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने प्रधानमंत्री narendermodi को एक चिट्ठी लिखकर पूरे मामले की जानकारी दी और नए ब्लैकमनी और बेनामी कानून के तहत केस दर्ज करने की मांग की। इसके बाद पीएम modi ने सीधे इस मामले की निगरानी शुरू कर दी। हालांकि इसके बावजूद वित्त मंत्रालय के कुछ अफसरों ने Chidambaram को बचाने की कोशिश जारी रखी, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिल पाई।
आपसे अनुरोध है, देश हित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और कम से कम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें। और हाँ, यदि आपके पास कोई इस तरह की रिसर्च बेस कोई कंटेंट है तो उसे भी हमारे नीचे दिए नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम आपके नाम को गुप्त रखेंगे और यदि आप चाहते हैं कि हम आपका नाम अपने चैनल पर ले तो उसके लिए भी आप हमें अपनी लेख के माध्यम से अपने विचार को लिखें। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।